हेलो एंड नमस्कार एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सभी के। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और ये जो सीरीज है ये CSIR NET 2023 दिसंबर एग्जाम को डेडिकेटेड है और सीरीज का नाम है उद्गम। और इसमें हम कुछ लेक्चर्स लेके आ रहे हैं आपको, आपके लिए कंटिन्यूअसली। तो आज जो है वो लेक्चर नंबर 15 है और जो टॉपिक है वो है Vertebrate Eye Development, जो कि पार्ट है developmental biology का। यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, डेवलपमेंटल बायो के क्वेश्चंस आते हैं। तो हम आज की क्लास में देखेंगे Vertebrate Eye Development। और प्रीवियस लेक्चर की बात करें तो मैंने मेटामॉर्फोसिस, अ, जो है वो डिस्कस किया था आप लोगों के साथ। मेटामॉर्फोसिस देखा था हमने, का हार्मोनल रेगुलेशन देखा था, इंसेक्ट्स में मेटामॉर्फोसिस देखा था और इंसेक्ट हार्मोन्स के बारे में हमने बात की थी। तो ये सारी चीजें हैं। तो आज हम क्या देखेंगे, आज की क्लास में हम देखने वाले हैं, अ, न्यूरोजेनेसिस, क्योंकि Vertebrate Eye Development हमें देखना है तो न्यूरोजेनेसिस के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करना पड़ेगा। उसके बाद जो स्टेप्स आते हैं, उसके बाद क्या जो कि स्टेप्स आते हैं in the formation of vertebrate eye, उन सब के बारे में बात करेंगे। स्टेप क्या है, सबसे पहले तो आई फील्ड की फॉर्मेशन होगी और ऑप्टिक, अ, ऑप्टिक वेसिकल की फॉर्मेशन होगी। उसके बाद लेंस प्लेकोड की फॉर्मेशन होगी और फाइनली क्या होगा, ऑप्टिक वेसिकल जो बनी और वो जो लेंस प्लेकोड बनेगा उनके बीच में आपस में इंटरेक्शन होगा और वर्टिब्रेट आई की फॉर्मेशन होगी। तो ये कुछ बातें थी जो कि आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले न्यूरोजेनेसिस से। बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग बातें करेंगे और सारे टॉपिक को बहुत ध्यान से समझेंगे। न्यूरोजेनेसिस देखो, वर्टिब्रेट में आई का डेवलपमेंट किस टाइम पे स्टार्ट हो जाता है, during the time of neurogenesis. Okay, neurogenesis के टाइम पे यहाँ पे हमें देखने को मिलता है ये सारी चीजें। और अगर हम बात करें, अगर हम बात करते हैं, ठीक है, ये देखो, अगर हम बात करते हैं, मैं इस तरह से बना दे रहा हूं, ये है हमारे पास न्यूरल प्लेट, ये है हमारे पास न्यूरल प्लेट, और ये इसको मान के चलो ये न्यूरल प्लेट है, बस ऐसे देखो, this is the neural plate, ये हो गया न्यूरल प्लेट। एक यहाँ पे बॉर्डर है ऐसे और एक यहाँ पर बॉर्डर, एपिडर्मिस है ये, this is epidermis, या आप एक्टोडर्म मान के चलो, आप क्या बोलो, आप बोलो एक्टोडर्म, this is ectoderm. तो ये एक्टोडर्म की लेयर है इस तरह से, तो ऐसे बना दो ताकि आपको ये थोड़ा सा इजी अच्छे से समझ में आए।
ये हो गया ऐसे, ठीक है, ये है। अब यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलेगा, अगर मैं आपको डायग्राम की तरफ लेके चलता हूं तो आप यहां से देखो, ये है हमारे पास न्यूरल प्लेट, ओके, जो मैंने अभी आपको स्ट्रक्चर में बना के दिखाई है, दिस इज न्यूरल प्लेट। और ये क्या है, ये है एपिडर्मिस, क्योंकि नर्वस सिस्टम जो है that is derived from epidermis, epidermal, epidermis से डिराइव होता है नर्वस सिस्टम, और वहीं से ही हमें देखने को मिलेगा इसका आई का फॉर्मेशन, वर्टिब्रेट आई का फॉर्मेशन हमें देखने को मिलेगा। चलो अब देखो क्या-क्या चीजों की हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो मेरे पास है ये है न्यूरल प्लेट के बॉर्डर्स, आप इसको मान लो। ये क्या है, this is neural plate, this is what, neural plate, neural plate. और ये एक्चुअल में क्या है, एक्चुअल में ये एपिडर्मिस डिराइव्ड एक रीजन है, एक एरिया है जिससे सीएनएस की फॉर्मेशन होनी है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम की जिससे फॉर्मेशन हो। और ये क्या है, ये दोनों न्यूरल प्लेट बॉर्डर है, ये दोनों क्या है, these are neural plate border, these are the neural plate border. तो ये न्यूरल प्लेट बॉर्डर हो गए। अगर आप इसको ऐसे मोड़ नीचे की तरफ इन्वेजिनेट कर दो, ठीक है, आप इसको नीचे की तरफ इन्वेजिनेट कर दो और ये वाली जो ऊपर की तरफ जो लेयर आ रही है उनको आप दोनों को ज्वाइन कर दो, तो आपको कुछ इस तरह का एक स्ट्रक्चर सा देखने को, ठीक है, आपको कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर जो है वो देखने को मिलेगा। और ये, ये आपको कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। और फाइनली आप क्या देखोगे, मैं इसको ऐसे बना दे रहा हूं, फाइनली आप क्या देखोगे कि ये वाला रीजन और ये वाला रीजन आपस में क्या करेगा, दोनों रीजन आपस में ज्वाइन कर लेंगे। ये दोनों के दोनों रीजन जो है वो आपस में ज्वाइन कर लेंगे और ज्वाइन करने के बाद हमें क्या देखने को मिलेगा, ये देखने को मिलेगा ज्वाइन करने के बाद, ये एज इट इज। और उसके अलावा एक तो ये इस तरह से स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलेगा, जिसको क्या बोला जाएगा, न्यूरल ट्यूब, जिसको क्या बोला जाएगा, न्यूरल ट्यूब। और साथ में आपको कुछ इस तरह से सेल्स दिखेंगी, इनको बोला जाता है neural crest, neural tube and neural. तो ये जो स्ट्रक्चर है ये है न्यूरल क्रिस्ट, और नीचे की तरफ आपको दिख रहा है वो क्या है, neural tube. This is neural tube, neural tube, और ये क्या है, crest, neural crest, neural tube. और ये एज इट इज रह गई एपिडर्मिस, ये क्या एज इट इज रह गई, एपिडर्मिस। मतलब ये जो प्रोसेस चल रहा है, this is the process of neurogenesis. इस डायरेक्शन में क्या चल रहा है, इस डायरेक्शन में चल रहा है न्यूरोजेनेसिस।
न्यूरोजेनेसिस का प्रोसेस वो इस डायरेक्शन में चल रहा है। हमें न्यूरल ट्यूब मिला, हमें न्यूरल क्रिस्ट मिला और एपिडर्मिस जो है वो एज इट इज है, जो बाद में हेड एपिडर्मिस की फॉर्मेशन करेगी। तो हमें न्यूरल ट्यूब, न्यूरल क्रिस्ट मिला। तो आप ये देखो कि यहाँ से फॉर्मेशन किस किस चीज की होने वाली है। न्यूरल क्रिस्ट की बात करें तो यहाँ पे हमें peripheral autonomous nervous system, melanocytes, dorsal root ganglion, okay, ये सारी चीजें। और न्यूरल ट्यूब से क्या मिलेगा? न्यूरल ट्यूब से हमें मिलेगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम और हमें क्या मिलेगा? रेटिना देखने को मिलेगा। सेंट्रल नर्वस सिस्टम और दूसरा क्या? रेटिना। न्यूरल क्रिस्ट से पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ये मान के चलो ये इसका पोस्टेरियर पार्ट है और अपर साइड में है इसका एंटीरियर पार्ट। और ये क्या बनाएगा? न्यूरल जो ट्यूब है, मैं इसको कुछ थोड़ा सा ट्यूब की फॉर्म में ले आता हूं ऐसे, ये बनाएगा क्या? Central nervous system. तो न्यूरल ट्यूब क्या बनाएगा? सेंट्रल नर्वस सिस्टम, साथ में बनाएगा रेटिना। तो अल्टीमेटली बात क्या है? अल्टीमेटली बात ये है कि वर्टिब्रेट में आई का डेवलपमेंट कब स्टार्ट हो जाता है? During the process of neurogenesis. और यहां से क्या होगा? एक तो हमें मिलेगा क्या बोलते हैं, न्यू, न्यूरल प्लेट मिलेगा हमें, जो कि ये रहा न्यूरल प्लेट है। न्यूरल प्लेट इन्वेजिनेट करेगा जिससे न्यूरल ट्यूब न्यूरल क्रेस्ट मिलेगा। ट्यूब से क्या बनेगा और क्रिस्ट से क्या बनेगा वो हमारे पास यहां पर गिवन है कि ट्यूब से तो ये मिलेगा और क्रिस्ट से ये मिलेगा, ये आपको पता करना है। तो अब आई की फॉर्मेशन हमें करनी है, वर्टिब्रेट में जो आई है उसकी फॉर्मेशन करनी है। और आई की फॉर्मेशन कहां से होगी? इस न्यूरल ट्यूब से फॉर्मेशन होगी, साथ में इसका भी इन्वॉल्वमेंट रहेगा हेड एपिडर्मिस का। स्टेप्स क्या है, मेजर फेजेज क्या है? सबसे पहले तो आई फील्ड बनेगा कि जहां पर आई की फॉर्मेशन होनी है वो फील्ड बनेगा। उसके बाद क्या बनेगा? The optic vesicle will form, eye field, optical vesicle. उसके बाद फॉर्मेशन ऑफ लेंस प्लेकोड जो कि एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। और फाइनली क्या होगा? Interaction between optic vesicle and lens placode and lens placode. तो लेंस प्लेकोड जो है, जो हमने पहले बनाया, और ये ऑप्टिक वेसिकल दोनों के बीच में क्या होगा? दोनों के बीच में होगा इंटरेक्शन। तब जाके किस क्या बनेगा? तब हमें वर्टिब्रेट आई की फॉर्मेशन जो है वो देखने को मिलेगी। यहां पर क्या है? यहां पर है एक्टोडर्म। ये बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, दोनों के दोनों देख लेना। हमारे पास क्या है? एक्टोडर्म। और एक्टोडर्म ये हो गई हमारे पास सरफेस एक्टोडर्म या फिर एपिडर्मिस। उसके बाद सरफेस एक्टोडर्म ये कहां से आई भाई? जब ये स्ट्रक्चर हमें यहां से मिला, और ये स्ट्रक्चर की मैं बात पीछे कर चुका हूं, ये स्ट्रक्चर जो है ये इस तरह से है। यहां पर सरफेस एक्टोडर्म है जो आपको यहां दिख रही है, इसको एपिडर्मिस लिखा है। न्यूरल क्रिस्ट है, न्यूरल न्यूरल क्रिस्ट सेल्स और न्यूरल ट्यूब। ट्यूब से क्या मिलेगा? ब्रेन, ठीक है, spinal cord, motor neurons, retina, ये सब मिलेगा न्यूरल ट्यूब। न्यूरल क्रिस्ट से क्या मिलेगा? न्यूरल क्रिस्ट से जो भी स्ट्रक्चर्स हमें मिलेंगे, जो भी सेल्स मिलेंगे, स्वान सेल्स, ग्लियल सेल्स, ठीक है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, ये सारे के सारे हमें यहां से देखने को मिलेंगे। और सरफेस एक्टोडर्म से, एक्टोडर्म से या एपिडर्मिस से, epidermis, hair, nails, subcutaneous gland, olfactory epithelial, mouth epithelium, lens and cornea. यहां से क्या मिलेगा? लेंस एंड कॉर्निया, मतलब आई के डेवलपमेंट में लेंस कॉर्निया यहां से मिलेगा और रेटिना हमें यहां से मिलेगा। तो इन्वॉल्वमेंट इसका भी है, इन्वॉल्वमेंट इसका भी है। मतलब अल्टीमेटली न्यूरल क्रिस्ट को छोड़ के, न्यूरल क्रिस्ट को छोड़ के बाकी जो हमारे पास एपिडर्मिस है और न्यूरल ट्यूब है, दोनों का इन्वॉल्वमेंट होगा in the formation of vertebrate eye. चलें आगे, चलो आगे चलते हैं। सबसे पहला स्टेप है आई फॉर्मेशन में, जो कि क्या है, फॉर्मेशन ऑफ आई फील्ड और ऑप्टिक वेसिकल। ऑप्टिक वेसिकल बनाना है हमें, हमें बनाना है आई फील्ड। उसके बाद हम बनाएंगे लेंस प्लेकोड। चलो देखते हैं इसको डायग्रामेटिकली, हम पहले देखते हैं, डायग्राम के थ्रू समझते हैं इसको। मैं यहाँ पे थोड़ा सा रफ डायग्राम बनाने जा रहा हूँ, ठीक है, थोड़ा सा मैं रफ डायग्राम बनाऊंगा और हम इसमें क्या बनाने वाले हैं, जैसे मान के चलो मैंने ये बना दिया है, ये है हमारे पास न्यूरल ट्यूब, ये क्या है हमारे पास, और ये है हमारे पास, ये है हमारे पास क्या, हेड एपिडर्मिस। ये हमारे पास हेड एपिडर्मिस है, वो हमारे पास क्या है, न्यूरल ट्यूब, ठीक है, दोनों हो गए इस तरह से शो ये हो गए। This is our neural tube. Neural को इस डायरेक्शन में हम इस वाले डायरेक्शन में लिखने हैं। हमें क्या बनाना है, आई फील्ड बनाना है। तो आप इसको डिवाइड कर दो एंटीरियर पोस्ट, ठीक है, आपने इसको डिवाइड कर दिया एंटीरियर रीजन और ये क्या है, पोस्टीरियर रीजन। पहली बात तो ये, और दूसरी बात ये कि एंटीरियर रीजन पे, एंटीरियर रीजन जो है ना, ये वाला, ये हो गया एंटीरियर। मैं इसको थोड़ा सा ब्रॉड यहाँ तक मैं बना दे रहा हूँ इस एंटीरियर रीजन। ये रीजन देखो ध्यान, ये रीजन यहाँ क्या बनना है, यहाँ बनना है आई फील्ड। यहाँ क्या बनना है, यहाँ बनना है आई फील्ड की जहां पर आई की फॉर्मेशन होनी है वो वाला एरिया जो है वो है आई फील्ड। थोड़ा सा मैं और ब्रॉड कर दे रहा हूं, आई फ़ील्ड यहाँ क्या बनेगा? यहाँ बनेगा आई फ़ील्ड। और ये रीजन कौन सा है? एंटीरियर रीजन में क्या बनेगा? आई फ़ील्ड। और ये क्या है? हेड एक्टोडर्म। ये है हेड एक्टोडर्म। और ये हेड एक्टोडर्म कहाँ से आई है? ये हेड एक्टोडर्म यहाँ से आई है। देखो ध्यान से, ये एपिडर्मिस जो लिखा है ना, ये इसी की ही बात कर रहे हैं हम। ये जो एपिडर्मिस लिखा है इसी की ही बात कर रहे हैं, ये है हेड एक्टोडर्म। अब ये जो फ़ील्ड है, ये जो फ़ील्ड बना है, ये फ़ील्ड रिलीज़ करता है क्या? या मैं बोलूं कि यहाँ पर एक्सप्रेशन किसका देखने को मिलेगा? नोगेन का एक्सप्रेशन देखने को मिलेगा। ओके, नोगेन, नोगेन का हमें एक्सप्रेशन देखने को मिलेगा। और ये नोगेन जो है ये इनहिबिट करता है बी एम पी फोर को। बी एम पी फोर को क्या करता है नोगिन? वो इनहिबिट करता है बी एम पी फोर को। और नोगिन जो है वो एक्टिवेट करता है O T X two. Noggin जो है, नोगिन जो है वो एक्टिवेट करता है ओ टी एक्स टू। ध्यान से देखो, ओ टी एक्स टू का कंसंट्रेशन वो बढ़ा देता है। नोगिन इनहिबिट कर रहा है बी एम पी फोर को, नोगिन क्या कर रहा है? एक्टिवेट कर रहा है ओ टी एक्स टू को। आप देखो एक्सप्रेशन, आप कहां एक्सप्रेशन किस किस चीज का आपको यहां पर दिख रहा है? ओ टी एक्स टू हो गया। और नोगिन यूजुअली क्या करता है, एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है जिसका नाम क्या है? ई टी। एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है जिसका नाम क्या है? ई टी। और ये क्या है? एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर। ये क्या है? एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर। यूजुअली ये कंडीशन है कि नोगिन इसको इनहिबिट करता है, नोगिन ईटी एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है उसको इनहिबिट करता है। लेकिन, लेकिन ओ टी एक्स टू जो है, ओ टी एक्स टू ये इस इनहिबिशन को ही इनहिबिट करता है। बात समझ में आ गई? ओ टी एक्स टू जो है वो इस इनहिबिशन को ही इनहिबिट कर देता है। तो जो ईटी ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है, जो हमारे पास ईटी ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर आपको शो हो रहा है, ये क्या करता है? It inhibit the role of noggin. ये एक्टिवेट करेगा आर एक्स वन को, ठीक है, ये एक्टिवेट करेगा आर एक्स वन को, और ये भी क्या है? एक ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर है। O T X two inhibit the inhibit the inhibition of noggin over E T. E T activate the transcription factor R X one, and R X one जो है वो क्या करेगा? वो एक्टिवेट करेगा किसको? पैक्स सिक्स को। It will activate an other gene जिसका नाम क्या है? पैक्स सिक्स। जिस जीन का नाम क्या है? पैक्स सिक्स। अब हमें इस रीजन में कौन कौन सा जीन का एक्सप्रेशन देखने को मिलेगा वो डिपेंड करता है पैक्स सिक्स के ऊपर। हमें यहां पे मिलेगा एल एच एक्स टू का, सिक्स थ्री का, टोल का, L H X six three और टोल, इसका एक्सप्रेशन हमें देखने को मिलेगा। और पैक्स सिक्स क्या करता है, एक्टिवेट करता है टोल को, toll in turn activate PAX six. इसी तरह से, इसी तरह से ये कि पैक्स सिक्स जो है that activate the toll and these other. और ये जो रीजन है, ये हमारा जो रीजन है, इस रीजन में हमें आर एक्स वन का एक्सप्रेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। इसका एक्सप्रेशन इस रीजन में हमें जो एक्सप्रेशन देखने को मिल रहा है वो कौन-कौन से जीन का है, एक तो हो गया जैसे कि टोल, ठीक है, toll gene, L H X gene, ठीक है, एल एच एक्स जीन हो गया, टोल जीन हो गया, पैक्स सिक्स हो गया, एल एच एक्स, और क्या है उधर देखो सिक्स थ्री। इन जीन्स का एक्सप्रेशन हमें देखने को मिलेगा आई फील्ड वाले रीजन में। उसके अलावा भी कुछ बचता है क्या? उसके अलावा कुछ नहीं है। आर एक्स वन भी है जिसकी हमने बात कर ली है। तो ये जीन्स का एक्सप्रेशन हमें देखने को मिलता है इस जगह पे। यहाँ क्या मेंशन है? यहाँ मेंशन है कि during initial neurogenesis certain anterior neural tube region, बात ध्यान से देखो, एंटेरियर न्यूरल ट्यूब रीजन, ये कौन सा रीजन है? एंटेरियर। हमने पहले ही ये डिस्टिंक्शन कर दिया था दोनों के बीच में कि एक एंटेरियर है एक पोस्टेरियर है। तो न्यूरल ट्यूब, ट्यूब का कुछ एंटेरियर रीजन जो है वो क्या करता है, वो एक्सप्रेसिंग स्टार्ट कर देता है, ठीक है, start expressing, start expressing noggin, ठीक है। और नोगिन जो है वो क्या करता है, कैस्केड पाथवे को इफेक्ट करता है, जिसकी वजह से इन सेल्स में आर एक्स वन का एक्सप्रेशन, पैक्स सिक्स का एक्सप्रेशन और सिक्स थ्री का एक्सप्रेशन हमें देखने को मिलता है। और जिन सेल्स में इनका एक्सप्रेशन देखने को मिलता है वो सेल्स क्या बनेंगी, आई फील्ड। वहां पर क्या डेवलप होगा, वहां पर आई फील्ड डेवलप हो जाएगा, वहां पर आई फील्ड का डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगा। और जैसे ही आई फील्ड का एक बार डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगा, वहां से हमें क्या देखने को मिलेगा, इवेजिनेशन। और इवेजिनेशन किस तरह से देखने को मिलेगा, थोड़ा सा जरा ध्यान से देखो, थोड़ा सा ध्यान से देखो, हमें देख, देखना है एक्सप्रेशन, सॉरी इवेजिनेशन। और इवेजिनेशन के केस में क्या है, ये मान के चलो कि हमारा ये है हेड एपिडर्मिस, ये है हमारा हेड एपिडर्मिस, ठीक है, ये है, this is our head epidermis. और हेड एपिडर्मिस के बाद सेकंड पे हम बना रहे हैं क्या, हमारा न्यूरल ट्यूब। न्यूरल ट्यूब में जो आई फील्ड वाला रीजन है उसमें क्या देखने को मिलेगा, मिलेगा हमें? इवेजिनेशन। आप इसको एक बार फिर से डिवाइड कर दो, इसको बोलो कि ये एंटीरियर है और ये क्या है? पोस्टेरियर। और ये जो आपको शो हो रहा है ये क्या है? ये जो आपको यहाँ पे शो हो रहा है ये है इवेजिनेशन। क्या है ये? इवेजिनेशन, इवेजिनेशन, ठीक है। ये इवेजिनेशन किसमें हुआ? ये इवेजिनेशन हुआ आई फील्ड में। आई फील्ड क्या हुआ? Evaginate. This is the eye field region. ये जो रीजन है, ये रीजन कौन सा रीजन है? This is the eye field region, eye field region. Eye field region में क्या हुआ है? इवेजिनेशन। और ये कब हुआ? जब आई फील्ड का डेवलपमेंट हो गया है। आई फील्ड के डेवलपमेंट के बाद आ, जो हमारा आई फील्ड है उसमें क्या होगा? इवेजिनेशन। ये हो गया हमारा इवेजिनेशन। ये हमने देख लिया, आई फील्ड का फॉर्मेशन देख लिया। और ऑप्टिक वेसिकल के बारे में अगर हम बात करें, ऑप्टिक वेसिकल की अगर हम बात करें, और जब ये इवेजिनेट होता है, ठीक है, जब ये इवेजिनेट होता है इस तरह से, ये मान के चलो ये हुआ इवेजिनेट, ये क्या हुआ? ये हुआ है इवेजिनेट, ये इस तरह से है, ठीक है। मैं इस डायग्राम को आधा ही बना रहा हूं। ये हुआ इवेजिनेशन और ये है हमारा head ectoderm, this is our head ectoderm. तो ये जो इवेजिनेशन हुआ है ना, इस इवेजिनेशन को क्या बोलते हैं? ऑप्टिक वेसिकल। इसको क्या बोलते हैं? ऑप्टिक वेसिकल। अब डेवलपमेंट हो चुका है किसका? ऑप्टिक वेसिकल का। आई फील्ड की फॉर्मेशन हम शो कर चुके हैं। ये हो गया आई फील्ड, ठीक है। ये वाला जो रीजन है ये क्या है? ये बनेगा आई फील्ड। और एक्चुअल में ये जो रीजन है ये स्पेसिफिक है। अगर आप इसको थोड़ा सा और बड़ा कर दो न्यूरल ट्यूब को, तो ये वाला जो रीजन है, ठीक है, न्यूरल ट्यूब को थोड़ा सा और बड़ा कर दो, तो ये यहां से लेके यहां वाला जो रीजन है, ये वाला region, this is the eye field region. और ये इवेजिनेट करेगा, बाहर की तरफ निकलेगा। ये इवेजिनेशन क्या बनाएगा? ये इवेजिनेशन बना रहा है क्या? ऑप्टिक वेसिकल। तो अभी तक हमने हमारा जो पहला स्टेप था क्या था? That is formation of eye field and optic vesicle, दोनों की फॉर्मेशन हम यहां पर शो कर चुके हैं।
दोनों की फॉर्मेशन यहाँ पे शो कर चुके हैं। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है? फॉर्मेशन ऑफ लेंस प्लेकोड। क्या है? फॉर्मेशन ऑफ लेंस प्लेकोड। ये आता है हमारा, ये यहाँ पर भी आपको यहाँ पे शो हो रहा है, आप इसको भी डायग्राम के थ्रू देख सकते हो, इसको भी देख सकते हो। ये आगे का स्टेप है, ठीक है, ये क्या है? आगे का स्टेप। और ऐसे क्या था, ये है मान के चलो ऑप्टिक वेसिकल। ये क्या है? ऑप्टिक वेसिकल है। ये ये स्टेप आपको शो हो रहे हैं, यहाँ पे कुछ दिखाया गया है, देखो केस है, यहाँ पर कंडीशंस हैं कुछ, इस ये इंपॉर्टेंट बात है। अगर ऑप्टिक वेसिकल को रिमूव कर दिया गया है, ये इंपॉर्टेंट चीज है, अगर ऑप्टिक वेसिकल को रिमूव कर दिया गया है तो लेंस का इंडक्शन नहीं हो। यहाँ पे लेंस का इंडक्शन है और लेंस का इंडक्शन का स्टेप क्या है, वो है formation of lens placode. Lens placode की अगर बात करें तो हम यहां तक तो आ चुके हैं, आप आगे का स्टेप देखो यहां से लेके कि यहां पर ऑप्टिक वेसिकल बना, वो था हेड एपिडर्मिस, दोनों के बीच में किस तरह का ये जो है प्लेकोड का फॉर्मेशन कैसे हो रहा है। आप देखो कि ऑप्टिक वेसिकल को मैं कुछ इस तरह से बना दे रहा हूं, ठीक है, ये है हमारे पास ऑप्टिक वेसिकल। मैं काफी ज्यादा इसको ये मान के चलो करके बना, काफी ज्यादा मैं इसको करके बना रहा हूं। ये है हमारा ऑप्टिक वेसिकल। और ऑप्टिक वेसिकल के बाद क्या है, ऑप्टिक वेसिकल के बाद देखो एंटेरियर पोस्टेरियर को याद रखना मत भूल, एंटेरियर पोस्टेरियर को याद रखना उसको मत भूल। और ये है हमारा हेड एपिडर्मिस, ये है क्या हमारा हेड एपिडर्मिस, बना दो इसके बीच में सेल्स, ये है हमारा हेड एपिडर्मिस। तो अब यहां पर कुछ एक्सप्रेशन हमें देखने को, यहां पर हमें कुछ एक्सप्रेशन देखने को मिलेंगे जिसके रेस्पॉन्स में हम देखेंगे कि आई फील्ड या जो हमारा वेसिकल है ऑप्टिक वेसिकल, ये इसको मैं बना दे रहा हूं ऑप्टिक वेसिकल, ऑप्टिक वेसिकल था ना, ये ऑप्टिक वेसिकल लिख दिया है, ये है ऑप्टिक वेसिकल। और ये है हेड एक्टोडर्म, ये क्या है हेड, आप इसको एक्टोडर्म लिखो, ठीक है, आप इसको हेड एक्टोडर्म, आप इसको एपिडर्मिस लिखो क्योंकि पीछे एपिडर्मिस भी लिखा है, क्योंकि पीछे एपिडर्मिस भी मेंशन है, देखो यहां मेंशन है ना epidermis, there is mention that it is epidermis. आप यहां पे देखो चलो आओ यहाँ पे। ऑप्टिक वेसिकल जो है वो क्या करता है, उसके रेस्पॉन्स में, उसके रेस्पॉन्स में हेड एक्टोडर्म क्या करता है। देखो ऑप्टिक वेसिकल जो है वो कुछ एक्सप्रेशन शो करता है, ध्यान से देखो, ये कुछ एक्सप्रेशन शो कर रहा है, कुछ एक्सप्रेशन इधर आए और कुछ एक्सप्रेशन इधर आए। इधर का मतलब ये है कि ये जो एरिया है ये दो चीजों के एक्सप्रेशन शो कर रहा है। पर्टिकुलर आप इस बात के ऊपर फोकस मत रहना कि इसका ऊपर वाला पार्ट और इसका नीचे वाला पार्ट दोनों अलग-अलग एक्सप्रेशन शो कर रहे हैं, नहीं। ऑप्टिक वेसिकल जो है वहां से हमें देखने को मिलेगा बी एम पी फोर और एफ जी एफ एट का एक्सप्रेशन। ये क्या है, एक है B M P four, this one is B M P four, और ये क्या है, ये है F F eight, F G F eight. ये जाके बाइंड करेगा इसके साथ, ये इसके साथ जाके बाइंड करेगा, मतलब इसको इंड्यूस, ये इधर। तो इसके रेस्पॉन्स में हेड एक्टोडर्म क्या रिलीज कर रहा है, इसके रेस्पॉन्स में हेड एक्टोडर्म जो है वो कुछ रिलीज करेगा, कुछ एक्सप्रेशन शो करेगा, और वो एक्सप्रेशन क्या है, देखो एफ जी एफ एट के रेस्पॉन्स में हेड एक्टोडर्म जो है वो एल माफ, ठीक है, एल माफ का एक्सप्रेशन शो, और बी एम पी फोर के रेस्पॉन्स में हमें एक्सप्रेशन देखने को मिलेगा सोक्स टू का। इसके रेस्पॉन्स में हमें कि-, किसका एक्सप्रेशन देखने को मिलेगा, सोक्स ये है। बात समझ में आ गई कि ऑप्टिक वेसिकल है, मैं यहीं पर बना रहा हूं, ऑप्टिक वेसिकल है, ठीक है। ऑप्टिक वेसिकल क्या रिलीज कर रहा है या किसका एक्सप्रेशन शो कर रहा है, बी एम पी का, ये एक्सप्रेशन शो करेगा। ऑप्टिक वेसिकल किसका एक्सप्रेशन शो कर रहा है, एफ जी एफ एट का, एफ जी एफ एट का। अब ये जाता है हेड, ये जाता है हेड एक्टोडर्म तक, और हेड एक्टोडर्म इनके रेस्पॉन्स में इसका एक्सप्रेशन शो करता है, वो एक्सप्रेशन यहां पे आता है सोक्स का, यहां पे आता है एल माफ का। बात क्लियर है सीधी सी कि एफ जी एफ एट के रेस्पॉन्स में ये एल माफ का एक्सप्रेशन करता है और ये बी एम पी फोर के रेस्पॉन्स में सोक्स टू का एक्सप्रेशन शो कर रहा है। यहां पर ये हमें अलग-अलग एक्सप्रेशन देखने को मिल रहे हैं, अलग-अलग एक्सप्रेशन हमें देखने को मिल रहे हैं। तो एक बात तो ये हो गई। अब इनकी वजह से यहां पर क्या हो जाएगा, इनकी वजह से इंडक्शन तो होगा, ठीक है, इनकी वजह से क्या होगा, इंडक्शन हमें देखने को मिलेगा। एक बार पीछे आ जाओ, एक बार पीछे आ जाओ। Once the optic vesicle is formed, it release paracrine factor to the upper laying head ectoderm. Head ectoderm के पास कुछ अपर क्राइन फैक्टर रिलीज करेंगे।
लेकिन, लेकिन अब ये देखो, ये कंप्लीट हेड एक्टोडर्म है ना, ये इस पैराक्राइन फैक्टर को रेस्पॉन्ड कर सकता है, यहां से लेके यहां तक पूरे का पूरा कंप्लीट ये इसको रेस्पॉन्ड कर सकता है। इस कंप्लीट के अंदर है कैपेबिलिटी, इस कंप्लीट के अंदर क्या है, इसके अंदर है capability to respond the paracrine factor. और ये बी एम पी फोर और बी एम, ये B M P four F G F eight क्या है, these are the paracrine factor. इसके पास क्या है, ये कंप्लीट हेड एक्टोडर्म के पास है capability to respond, to respond paracrine factor, paracrine factors. और उन पैराक्राइन फैक्टर्स का नाम क्या है भाई, उसका नाम है बी एम पी फोर और F G F eight. B M P four और एफ जी एफ एट को वो रेस्पॉन्ड कर सकता है, लेकिन ये सोक्स टू और एलमाफ कौन रिलीज करेगा, वो हेड एक्टोडर्म का वो रीजन करेगा जो कि पैक्स सिक्स का एक्सप्रेशन शो करता है। और पैक्स सिक्स का एक्सप्रेशन कौन शो कर रहा है, देखो पैक्स सिक्स का एक्सप्रेशन हमें केवल और केवल इस रीजन में देखने को मिलेगा। ये है पैक्स सिक्स का एक्सप्रेशन, जहां पे हमें पैक्स सिक्स का एक्सप्रेशन देखने को मिलेगा। तो पैक्स सिक्स वाला जो रीजन है, जहां पैक्स सिक्स का एक्टिवेशन है, पैक्स सिक्स का एक्सप्रेशन है, वो रीजन जो है वो रेस्पॉन्ड करेगा बी एम पी फोर को, वो रेस्पॉन्ड करेगा एफ जी एफ एट को, और इनके रेस्पेक्टिवली सोक्स टू और एलमाफ वो एक्सप्रेशन जो है वो शो करेगा हेड एक्टोडर्म। तो जो पैक्स सिक्स का एक्सप्रेशन शो करेगा that would respond to optic vesicle, OP लिखा है, ऑप्टिक वेसिकल को रेस्पॉन्ड कर किया। तो पैक्सी जो है वो क्या डेवलप करता है, कॉम्पिटेंस एक डेवलप कर देता है हेड एक्टोडर्म की सेल्स में कि वो रेस्पॉन्ड करे ऑप्टिक वेसिकल। इसलिए एक स्पेसिफिक एरिया ही रेस्पॉन्ड करता है, बाकी एरिया जो है वो रेस्पॉन्ड नहीं करता। और इनके रेस्पेक्ट में क्या-क्या रिलीज होते हैं वो चीजें यहां पर मेंशन है। अब वापस से देखो, अब इसको थोड़ा सा फिर से देखो, ये है ऑप्टिक वेसिकल, ये क्या है, ऑप्टिक वेसिकल, बनी थी ऑप्टिक वेसिकल। और ये वो रीजन है, ये जो रीजन, ठीक है, ये वो रीजन है, देखो ध्यान से इसे, यहां पर हमें क्या देखने को मिला, रीजनल थिकनेस। ये क्या है, ये है रीजनल, और ये क्या है, हेड एक्टोडर्म, हेड एक्टोडर्म।
हेड एक्टोडर्म, और ये क्या है? ऑप्टिक वेसिकल, ओपी है। ओपी को रेस्पॉन्ड किया इस रीजन ने, ओपी को रेस्पॉन्ड किया इस रीजन ने। तो ये जिस रीजन ने रेस्पॉन्ड किया, यहां पर हमें क्या देखने को मिला? रीजनल थिक, रीजनल थिकनिंग। और इस रीजनल थिकनिंग को, इस रीजनल थिकनिंग को क्या बोलते हैं? इस रीजनल थिकनिंग को बोलते हैं लेंस प्लेकोड, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे? This is known as lens placode. Eye field था, ऑप्टिक वेसिकल बन गया, लेंस प्लेकोड बन गया। सेकंड स्टेप क्या था? Formation of lens placode. Lens placode कैसे बना? तो जो सेल, जो सेल सोक्स, ये सोक्स टू और एल माफ का एक्सप्रेशन शो करेंगी, वो सेल्स क्या बनेंगी? लेंस प्लेकोड। वहां पे क्या आ जाएगा? रीजनल थिकनिंग आ जाएगी। वो रीजन जो है, जो सेल्स है वो रीजनल थिकनिंग शो करेगी, उसको क्या बोलेंगे? Lens placode. So this is the lens placode. ये है हमारे पास lens placode. Second step clear. Third step पे आ जाओ। ये यहाँ पे कुछ चीजें जो है वो मेंशन, ऑप्टिक वेसिकल जो है वो वाइल्ड टाइप है, और जो हमारा सरफेस एक्टोडर्म है वो कैसा है? देखो एक तो ये और एक ये, इन दोनों के वो इंटरेक्शन की बात कर रहा है कि किस केस में लेंस का इंडक्शन होगा, किस केस में लेंस का इंडक्शन नहीं होगा। दोनों चीजें नॉर्मल है, लेंस का इंडक्शन हो गया है। पैक्स सिक्स एक में नहीं है, ऑप्टिक वेसिकल में पैक्स सिक्स नहीं है, और सरफेस एक्टोडर्म वाइल्ड टाइप है, लेंस का इंडक्शन हो जाएगा। तो यहां पर पैक्स सिक्स यहां एब्सेंट है, पैक्स सिक्स यहां एब्सेंट है। पैक्स सिक्स चाहिए कहां पर? सरफेस एक्टोडर्म पे। हमने क्या बताया कि ये रीजन जो कि पैक्स सिक्स का एक्सप्रेशन शो करता है वो क्या बनेगा? वो बनेगा लेंस प्लेकोड, ठीक है। तो ये रीजन जो है ये शो करता है पैक्स सिक्स का एक्सप्रेशन, इसके ही बना है, क्योंकि पैक्स सिक्स की वजह से क्या आया है? कॉम्पिटेंस डेवलप हुआ है। तो जहां पर पैक्स सिक्स, अगर पैक्स सिक्स की बात हो रही है हेड एक्टोडर्म में और पैक्स सिक्स हेड एक्टोडर्म में मिसिंग है, वहां पर लेंस का इंडक्शन नहीं हो पाएगा, क्योंकि एक रीजन जो है जिसमें रीजनल थिकनिंग होनी चाहिए, या जिस रीजन को रीजनल थिकनिंग शो करनी है, जिस रीजन को प्लेकोड बनाना है, उस रीजन के पास पैक्स सिक्स होना चाहिए। इस रीजन के पास पैक्स सिक्स नहीं है, यहां पर लेंस का इंडक्शन नहीं होगा, यहां पर लेंस का इंडक्शन नहीं होगा। तो अगर ऑप्टिक वेसिकल में पैक्स सिक्स नहीं है तो इट्स ओके, यहां पर नहीं है इट्स ओके, चलेगा। लेकिन अगर यहां पर ये नहीं है तो ये नहीं चलेगा, लेंस का इंडक्शन नहीं होगा यहां पर, इसलिए लेंस का इंडक्शन नहीं है, यहां पर भी नहीं है, यहां दोनों केसेस में लेंस का इंडक्शन शो हो रहा है। तो ये केसेस।
अब जो अपना ऑप्टिक वेसिकल था और अपना लेंस प्लेकोड था, उन दोनों के बीच में होगा इंटरेक्शन आपस में। क्या होगा इनमें? आपस में इंटरेक्शन होगा। वो दोनों इंटरेक्ट करेंगे आपस में, और इंटरेक्ट होने के बाद इंटरेक्शन में क्या चीजें हम देखने वाले हैं वो देखो, दोनों में क्या है, तो चलो यहाँ से देखो दोनों का इंटरेक्शन। लेंस प्लेकोड की फॉर्मेशन हो चुकी, ऑप्टिक वेसिकल की फॉर्मेशन हो चुकी। अब यहाँ पे क्या आया, यहाँ पे लेंस प्लेकोड जो है वो वापस से इंड्यूस करेगा ऑप्टिक वेसिकल। पहले ऑप्टिक वेसिकल इंड्यूस कर रहा था लेंस प्लेकोड की फॉर्मेशन के लिए, लेकिन अब ऑप्टिक वेसिकल ही वापस से किसको क्या करेगा, ऑप्टिक वेसिकल को ही इंड्यूस करेगा लेंस प्लेकोड। तो इसको क्या बोलते हैं कि जो इंड्यूसर था, इंड्यूसर कौन था, ये था इंड्यूसर। पहले ये क्या था, ये था इंड्यूसर, इंड्यूस कर रहा था इस रीजन को। लेकिन अब क्या है, अब ये रीजन जो है वो इसको इंड्यूस करेगा। किस बात के लिए, चलो देखते हैं वो किस बात के लिए। और ये जो प्रोसेस है इसको बोला जाता है reciprocal induction. The process is known as reciprocal induction. और रेसिप्रोकल इंडक्शन की वजह से क्या होने वाला है को देखने के लिए हमें एक डायग्रामेटिकली इसको समझना पड़ेगा। तो बनाओ ऑप्टिक वेसिकल बना दो। ये मान के चलो मेरे पास एक सरफेस एक्टोडर्म या सरफेस एक्टोडर्म है, साथ उसमें लेंस प्लेकोड प्रेजेंट, रीजनल थिकनिंग का एरिया है। ये है ऑप्टिक वेसिकल। तो मैं थोड़ा सा रफ डायग्राम ही बना रहा हूँ, मैं इसको थोड़ा सा रफ ही रख रहा हूँ क्योंकि आप जो है थोड़ा सा ठीक कर सकते हैं, आप थोड़ा अच्छे से बनाएँ ताकि आपको ये है केस। अब ये क्या है, हेड एक्टोडर्म, ये क्या है, ऑप्टिक वेसिकल। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए कि यहाँ पे चल क्या रहा है, यहाँ पर जो है वो क्या चल रहा है। अब देखो कंडीशन क्या आएगी। अब ये जो ऑप्टिक वेसिकल थी जिसमें क्या हुआ, इवेजिनेशन, यहाँ पे क्या थी, इवेजिनेट, इवेजिनेट। देखो ये सारी टर्मिनोलॉजी है, ये आपको आनी, अगर ये नहीं आती है तो है दिक्कत फिर। अब लेंस प्लेकोड क्या करेगा, लेंस प्लेकोड की, लेंस प्लेकोड में क्या होगा, लेंस प्लेकोड इसको इंड्यूस कर देगा। अब ये इंड्यूस कर रहा है, ठीक है, ये क्या है, ये इंड्यूस कर रहा है किसको, ऑप्टिक वेसिकल। लेंस प्लेकोड जो है वो ऑप्टिक वेसिकल को इंड्यूस कर रहा है। अब ऑप्टिक वेसिकल पहले इवेजिनेट हुई थी, अब क्या हो जाएगी? अब हो जाएगी वो इनवेजिनेट। क्या होगी अब वो? अब वो हो जाएगी इनवेजिनेट। अब आप थोड़ा सा ध्यान से देखो, अब आप थोड़ा सा ध्यान से देखो, मैं यहाँ पर डायग्राम्स थोड़ा सा कलरफुल यूज, यहाँ पे ये था कंडीशन और ये हो गया है कंडीशन, ये था कंडीशन और ये हो गया है कंडीशन कि ये जो हमारे पास ऑप्टिक वेसिकल थी वो इनवेजिनेट हो गई है, वो अंदर की तरफ जो है वो मूव कर गई है, वो अंदर की तरफ मूव कर गई है, मूव कर गई है। ये है एज इट इज, ये है क्या? एज इट इज। ये वाला सरफेस आप इसको यहां से मान के चलो, ये वाला इतना रीजन है, या फिर इसको पूरा कंप्लीट यहां से ले। लेंस प्लेक, ये जो ऑप्टिक वेसिकल का जो एरिया है, ऑप्टिक वेसिकल का एरिया, तो आप इसको अब यहां से क्या है, यहां से हो ये, यहां से मतलब ये इन्वेजिनेट, क्या इन्वेजिनेट, किसके रेस्पॉन्स में इन्वेजिनेट किया है? लेंस प्लेकोड के रेस्पॉन्स में ये ऑप्टिक वेसिकल जो है वो इन्वेजिनेट कर गई है। तो थोड़ा सा हमें बड़ा बनाना पड़ेगा क्योंकि लेंस प्लेकोड जो है साथ में इसे थोड़ा सा इन्वेजिनेट करेगा। अब देखो थोड़ा, ये है हमारा ऑप्टिक वेसिकल जो अब इन्वेजिनेट हो चुका है, वो अब इन्वेजिनेट हो चुका है, वो है। ठीक है, लेंस प्लेकोड को अलग कलर से शो, ठीक है, लेंस प्लेकोड को थोड़ा सा अलग कलर से शो कर दो। लेंस प्लेकोड जो है वो भी इसके साथ साथ क्या करेगा, वो भी इसके साथ साथ इन्वेजिनेट कर गया। लेंस प्लेकोड भी इसके साथ साथ कर गया है। ये है head ectoderm, this is head ectoderm.
ऑप्टिक वेसिकल, लेंस प्लेकोड। अब फाइनल स्टेप में क्या आएगा, अब फॉर्मेशन होगी इसकी, लेंस की फॉर्मेशन हो जाएगी, ठीक है। अब क्या होगा, लेंस की फॉर्मेशन होगी। देखो क्या हुआ, ये आपस में ऐसे कंबाइन करके टूट जाएगा। ये क्या होगा, इस तरह से, ये इस तरह से फॉर्मेशन, और ये बनेगा क्या, लेंस। ये क्या बनेगा, ये बनेगा लेंस बनेगा ये, ठीक है। ये क्या बनेगा, लेंस बनेगा। और इसको ज्वाइन कर लेगा ये वाला रीजन, तो कौन ज्वाइन करेगा, ये वाला रीजन को कर लेगा ये वाला रीजन, ठीक है। ये वाले रीजन ने इसको कर लिया है, ठीक है, ये भी बढ़िया है। देखो चीजें यहाँ पे क्या हो रही हैं वो आपको पता होनी चाहिए, यहाँ पे एक्चुअली चीजें चल क्या रही हैं वो आपको पता होना चाहिए। और ये अपना है जो हेड एक्टोडर्म है वो वापस से एज इट इज, वो वापस से एज इट इज। इसने क्या दे दिया, इसने हमें यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया है लेंस, इसने हमें लेंस प्रोवाइड कर दिया है। और लेंस प्रोवाइड करने के बाद जो बाकी की चीजें हैं वो देखो क्या है, ये बनेगा फ्यूचर रेटिना, और ये जो अपना पार्ट है इसको एज इट इज यहां से उठाओ और ऐसे, ठीक है, ये हो गया, ये हो गया। अब कौन सा रीजन क्या बनेगा, तो ये तो हो गया हमारे पास लेंस, एल, ये हो गया लेंस, ठीक है, ये हो गया लेंस। और ये क्या बनेगा, ये बनेगा हमारे पास फ्यूचर रेटिना, ठीक है। ये एक, अ, फ्यूचर कॉर्निया बनेगा। रेटिना कौन सा रीजन है, जो आपको, जो आपका ये वाला रीजन है, ये है रेटिना, जो कि अभी रेटिना बनने वाला है। दिस इज रेटिना, रेटिना हो गया, लेंस हो गया, ये है future cornea, future cornea, future cornea. ये हो गई हमारे पास वर्टिब्रेट आई, ये है हमारे पास वर्टिब्रेट आई। जो भी रीजन बनने हैं वो है रेटिना हो गया हमारे पास, और हमारे पास कॉर्निया हो गया हमारे पास, लेंस हो गया हमारे पास, और अभी ये जो रीजन है दैट इज आइरिस की बात करेंगे हम, ठीक है। अभी हम बात करेंगे कि ये वाला जो रीजन है this will be the iris, ये हो गया, ये है नर्व्स, ये है नर्व्स, ऑप्टिक नर्व, ये क्या हो गई, ऑप्टिक नर्व। इस तरह से आई की फॉर्मेशन हमें देखने को मिलती है। ऑप्टिक नर्व हो गई, सरफेस हेड एक्टोडर्म वो एज इट इज था। ये सरफेस हेड एक्टोडर्म ने क्या दिया वो स्टार्टिंग से ही क्लियर है, और किस तरह से फॉर्मेशन हुई है वो चीजें भी स्टार्टिंग से ही क्लियर हैं। ये हो गई हमारा फ्यूचर आई, आई की फॉर्मेशन।
चलो यहाँ से कुछ बातें देख लेते हैं। रेसिप्रोकल इंडक्शन की वजह से ऑप्टिकल वेसिकल में क्या हुआ, इन्वेजिनेशन, और वो डेवलप करेगा इनर और आउटर लेयर। दो तरह की लेयर डेवलप करेगा, जिसको एक का नाम क्या है इनर लेयर और दूसरा क्या है आउटर लेयर। इनर लेयर बनाएगा रेटिना और आउटर लेयर बनाएगा क्या, आइरिस। ये है आउटर लेयर और ये क्या है इनर लेयर। ये है इनर लेयर और ये है आउटर लेयर। एक बनाया रेटिना, एक बनाया iris. The inner layer develop into retina while the outer layer develop into the pigmented layer and optic nerves. ठीक है, वो optic nerves, iris ये सारा बना दिया। Uh, therefore neural tube during the eye development, neural tube ने क्या प्रोवाइड किया, ये प्रोवाइड किया, पिगमेंटेड सेल प्रोवाइड किया, ऑप्टिक नर्व्स प्रोवाइड किया, सीलियरी बॉडी प्रोवाइड। ठीक है, ये सारी बातें हैं कि कौन किससे सेपरेट हो गया, किसने लेंस दिया, किसने, अ, उसके एक्टोडर्म जो था, हेड एक्टोडर्म, उससे क्या बना, कॉर्निया बना। ये सारी बातें हम डिस्कस कर चुके हैं। एक्टोडर्म से क्या आया, ठीक है, और मीजोडर्म क्या प्रोवाइड करेगा, ब्लड वेसल प्रोवाइड करेगा, स्क्लेरा प्रोवाइड करेगा, जो कि व्हाइट पार्ट होता है आई का। इसलिए मीजोडर्म का भी इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे शो करना है कि मीजोडर्म का अभी तक जिक्र नहीं आया था, लेकिन मीजोडर्म जो है वो क्या प्रोवाइड कर रहा है, वो सारी बातें जो है यहाँ से देखनी पड़ेंगी। तो पैक्स सिक्स के बारे में बातें चल रही थी, पैक्स सिक्स जो हमारे पास जीन था उसके बारे में बातें चल रही थी। तो पैक्स सिक्स जो है वो अगर प्रेजेंट नहीं है, किसमें, सरफेस एक्टोडर्म के अंदर रोल है पैक्स सिक्स का। यहाँ पे अगर यहाँ पैक्स सिक्स प्रेजेंट नहीं है तो लेंस का इंडक्शन नहीं हो पाएगा, लेंस का इंडक्शन नहीं हो पाएगा। दूसरा एक चीज और भी यहाँ पे स्पेशली मैं मेंशन कर दे रहा हूँ, जो S H H sonic hedgehog is the inhibitor of PAX, is the inhibitor of PAX. तो आप ये मान के चलो, आप ये मान के चलो कि मेरे पास एक रीजन है, ये वाला, मेरे पास एक ये वाला रीजन है, यहाँ पे फॉर्मेशन होनी है आई की, ये रीजन है, ये रीजन, ठीक है, और यहाँ पे आई फील्ड की फॉर्मेशन है, anterior region, posterior region, anterior region, posterior region. मैंने अभी क्या बताया कि सोनिक हेजहॉग जो है that is inhibitor of PAX six, that is inhibitor of PAX, sonic hedgehog inhibitor of PAX, ये बना दिया है। अगर मैं यहां पर सोनिक हेजहॉग अप्लाई कर देता हूं तो क्या यहां पर डेवलपमेंट होगी? जब eye development चल रहा है उस टाइम सोनिक हेजहॉग यूजुअली तो है वो अब्सेंट रहता है, जहां पर eye development चल रहा है वहां पर सोनिक हेजहॉग अब्सेंट होता है।
का मतलब यहां पर एस एच एच जो है वो क्या है, अब्सेंट। दूसरी बात, एस एच एच जो है वो सेपरेट करके रखता है आई फील्ड्स को, आई फील्ड्स को वो सेपरेट करके रखता है। एस एच एच इनहिबिट करता है पैक्स, ये बात हम जो है वो डिस्कस कर चुके हैं। मान के चलो इस केस में हम अप्लाई कर देते हैं S S, S H H, sonic hedgehog जो है वो, वो हम अप्लाई कर देते हैं, या फिर मैं ये बोलूं कि सोनिक हेजहॉग पूरे सिस्टम में अब्सेंट है। सोनिक हेजहॉग आपको यहाँ मिलेगा, सोनिक हेजहॉग आपको यहाँ मिलेगा, लेकिन सोनिक हेजहॉग आपको यहाँ नहीं मिलेगा, क्योंकि जहां पे पैक्स सिक्स होगा वहां पे सोनिक हेजहॉग नहीं होगा, इसलिए सोनिक हेजहॉग यहां पर अब्सेंट है। It maintain eye field position, maintain eye field position. अगर कंडीशन ये है कि सोनिक हेजहॉग जो है एस एच एच जो है वो अब्सेंट है, और इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से आई फील्ड जो है वो सेपरेट नहीं हो पाएंगे, और अगर आई फील्ड सेपरेट नहीं हो पाएंगे तो वहां पर एक सिंगल eye development होगी, सिंगल आई जो है वो डेवलप होगी। यहां पर सिंगल eye development हमें देखने को मिलेगा, जो कि कैसी होगी, लार्ज होगी साइज में, it will large in size. और इस कंडीशन को बोला जाता है क्या, condition is known as cyclopia. यहां लिख देता हूं cyclopia, condition is known as cyclopia. तो साइक्लोपिया की कंडीशन कब आती है, अगर सोनिक हेजहॉग अब्सेंट है, सोनिक हेजहॉग क्या है, अब्सेंट है, तो कंडीशन क्या आएगी, साइक्लोपिया, कि एक आई का डेवलपमेंट होगा, क्योंकि ये जो फील्ड है ये सेपरेट नहीं हो पाएंगे, जिसकी वजह से दोनों कंबाइन होकर एक लार्ज साइज की आई की फॉर्मेशन करेंगे। The condition is known as cyclopia. एक तो ये है। और अगर सोनिक हेजहॉग बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन में प्रेजेंट है ड्यूरिंग eye development, तब क्या होगा, sonic hedgehog present in high concentration during eye development.
अगर eye development के टाइम पे सोनिक हेजहॉग लार्ज कंसंट्रेशन में प्रेजेंट है, हाई कंसंट्रेशन में प्रेजेंट है, तो क्या होगा? देखो there will be no eye formation. इस केस में क्या होगा, आई की फॉर्मेशन नहीं होगी, no eye development, no eye development. और ये किस वजह से होगा? क्योंकि सोनिक हेजहॉग जो है वो इनहिबिट कर देगा किसको, पैक्स सिक्स। पैक्स सिक्स नहीं है तो क्या होगा, नो प्लेकोड, प्लेकोड भी नहीं बनेगा और ये सेपरेट भी नहीं हो पाएंगे आई फील्ड। ठीक है, जो फंक्शंस हैं इसके सोनिक हेजहॉग के, वो एक तो ये हो गया, एक ये फंक्शन हो गया, और सोनिक हेजहॉग जो है वो इनहिबिट करता है पैक्स सिक्स को, ये भी फंक्शन हो गया सोनिक हेजहॉग का। That's why there will be no eye development. Eye का डेवलपमेंट हमें यहाँ देखने को नहीं मिलेगा। देखो इसमें जो बातें हैं, आपको ये लग रहा होगा कि इसमें बहुत थोड़े में कंप्लीट करवा दिया, बहुत थोड़े में कवर करवा दिया, लेकिन चीज़ें ये हैं, अगर आप ध्यान से इस चीज़ों को पढ़ोगे, चीज़ों को एक दूसरे से रिलेट कर पाओगे, चीज़ों को एक दूसरे से अच्छे से रिलेट करोगे, तो आप यहाँ से एक डेफिनेटली क्वेश्चन जो है वो कर सकते हो। आप यहाँ से डेफिनेटली क्वेश्चंस जो है वो कर सकते हो। कुछ बातें यहाँ लिखी हुई हैं जिसके बारे में मैंने इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो यहाँ पे बता दी गई है, बता दी है मैंने। आ, ये है प्लेकोड की फॉर्मेशन, और ये लेंस जब इंड्यूस कर रहा है किसको, ऑप्टिक वेसिकल को, ये उस टाइम की बात है। ठीक है? ऐसे हमारे पास आई की फॉर्मेशन होती है। ये आपने देख लिया कि किस तरह से आई की फॉर्मेशन हो, ये इंटरेक्शन शो होता है, Vertebrate Eye Development ये हो गया है। तो अभी तक हमने क्या देखा आज की क्लास में? आज की क्लास में हमने eye development स्टार्ट किया था न्यूरोजेनेसिस के टाइम से, उसके बाद हमने लेंस फील्ड बनाया, हमने ऑप्टिक वेसिकल बनाया, और हमने क्या किया, लेंस प्लेकोड की फॉर्मेशन की, और दोनों के बीच में हमने इंटरेक्शन देखा, हमने रोल ऑफ सोनिक हेजहॉग देखा कि वो इनहिबिट करता है पैक्स सिक्स को। पैक्स सिक्स का क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है कहाँ पर, क्रोमोसोम नंबर इलेवन पे, PAX six gene chromosome number eleven पे। तो आप ये भी इंफॉर्मेशन ऐड कर सकते हो। तो पैक्स सिक्स का जरूरी होना कहाँ पर, वो इंपॉर्टेंट है। हेड एक्टोडर्म या सरफेस एक्टोडर्म लिखा है ना, कहाँ होना जरूरी है पैक्स सिक्स का, सरफेस एक्टोडर्म पे होना जरूरी है। ये मैंने यहाँ पर लिखा था और इसको मैं यहाँ पे ये भी लिख देता हूँ कि ये वाला जो पार्ट है ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर there should be PAX six, और चाहे इधर हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यहाँ पर होना चाहिए।
चलिए ठीक है, okay, thank you very much and all the best सभी को। ये developmental biology के कुछ टॉपिक्स थे और इन फ्यूचर अगर कुछ रहा तो मैं एक दो टॉपिक्स और ऐड करूँगा ताकि आपको कुछ हेल्प हो। तो ये एक क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है, डेफिनेटली आ सकता है। और मेटामॉर्फोसिस भी देख लेना। ये दोनों छोटे-छोटे टॉपिक थे इसलिए ये हेल्पफुल है, क्योंकि इनका साइज जो है, कंटेंट जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं है और यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, इसलिए ये पार्ट जो है वो इम्पोर्टेंट है, डेफिनेटली सबको करना चाहिए। चलिए, thank you very much, all the best. मिलेंगे अब नेक्स्ट लेक्चर में किसी दूसरे टॉपिक के साथ। Thank you and all the very best.